हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम जानेंगे निबंध लेखन के विषय में। बच्चों, किसी एक विशेष विषय पर अपने विचार प्रकट करना निबंध लेखन कहलाता है। जिस विषय पर हम निबंध लिखते हैं, उस विषय का हमें अच्छा ज्ञान होना चाहिए। यदि संभव हो तो उस विषय से संबंधित लेख व पुस्तकें ज़रूर पढ़ लें। आपके निबंध की भाषा सरल व स्पष्ट होनी चाहिए। तो आइए कुछ निबंध पढ़ते हैं। पहला विषय इसके लिए मेरा प्यारा भारतवर्ष। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। मेरी माँ ने मुझे बताया कि यह पंक्ति इकबाल ने लिखी है। माँ से इस पंक्ति का अर्थ जानने के बाद मुझे लगा कि इकबाल ने कितना सही लिखा है। हमारा देश भारत वास्तव में दुनिया का सबसे अच्छा देश है। माँ ने मुझे भारत के बारे में और भी बहुत कुछ बताया। उन्होंने बताया कि इस देश की धरती पर कृष्ण जैसे कर्मयोगी, राम जैसे मर्यादा पुरुषोत्तम, हरिश्चंद्र और युधिष्ठिर जैसे सत्यवादी और गांधी जैसे अहिंसावादी लोगों ने जन्म लिया। यहाँ पर ज्ञान का प्रकाश सबसे पहले फैला, फिर भारत ने ज्ञान को सारे संसार में फैलाया। इस देश की धरती हर प्रकार के अनाज के रूप में सोना उगलती है। यहाँ अनेक ऋतुओं के रूप में प्रकृति का अनुपम सौंदर्य हमें प्राप्त हुआ, इसलिए इसे धरती का पालना भी कहा जाता है। इस देश में ऋषि दधीची तथा राजा शिवी जैसे दानवीर हुए। हमारे देश ने आधुनिक भारत होने का गौरव भी पाया है। आज भारत में आधुनिकतम कारखाने और वैज्ञानिक उपकरण उपलब्ध हैं। हमारे देश की संस्कृति भी अत्यंत गौरवमयी है। यहाँ हर जाति और धर्म के लोग एक साथ मिलकर रहते हैं। सभी भारतीय एक दूसरे से कंधे से कंधा मिलाकर देश की रक्षा करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। मैं अपने देश से बहुत प्यार करता हूँ। अगला विषय है हमारा पुस्तकालय के लाभ। पुस्तकालय अर्थात लाइब्रेरी एक ऐसी जगह है जहाँ मेरे मन को बहुत शांति मिलती है। पहली बार पिताजी मुझे लाइब्रेरी तब लेके गए थे जब मैं केवल पाँच वर्ष का था। लाइब्रेरी में असंख्य किताबें देखकर मैं हैरान रह गया था। इसके बाद जब मुझे पता चला कि यहाँ से रोज़ एक किताब जारी करवा कर ले जा सकते हैं तो मुझे और भी अच्छा लगा। पहले तो मैं नई नई किताबें खरीदने की जिद करता था, लेकिन पुस्तकालय देखने के बाद से मुझे पता चल गया कि हम हर किताब नहीं खरीद सकते। समय के साथ किताबों की संख्या बढ़ती रहती है। घर में इतनी जगह कभी भी नहीं होती कि हम इन किताबों को रख सकें। पुस्तकालय में हर आयु और हर रुचि के व्यक्ति के लिए किताबें होती हैं। हर तरह की पत्रिका यहाँ मिलती है और हर तरह का अखबार भी यहाँ मिलता है। स्कूल में हर सप्ताह पुस्तकालय के लिए दो पीरियड निश्चित हैं। इनका हम बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। नई नई किताबें जारी करवा कर ले जाते हैं और उन्हें उसी दिन पढ़ भी लेते हैं, क्योंकि अगले पीरियड में दूसरी किताब जो लेनी होती है। स्कूल के बाहर जो पुस्तकालय होता है वहाँ तो घंटों बैठे रहने का मन करता है।
पुस्तकालय के कुछ नियम भी होते हैं। वहाँ किसी किस्म की कोई आवाज़ नहीं करनी होती। चुपचाप पुस्तकों को पढ़ो या जारी करवाओ। किताबा किताबों को समय पर लौटाओ, अन्यथा शुल्क यानी फ़ाइन देना पड़ता है। किताबों को फाड़ने और उन पर निशान लगाने पर भी दंड मिलता है। मैं तो कविता प्रतियोगिता, भाषण प्रतियोगिता और नाटक प्रतियोगिता के लिए यहाँ से भी किताबें लेता हूँ और ज़रूरी चीज़ें फ़ोटो कॉपी करवा लेता हूँ। यही सबसे अच्छा तरीका है। पुस्तकालय से सभी को लाभ होता है। अगला विषय है एकता में शक्ति। मैंने कल एक कहानी पढ़ी जिसमें बीमार किसान ने अपने चार झगड़ालू पुत्रों को एकता का महत्व बताने के लिए एक लकड़ी का गट्ठर दिया और उन सबको उसे तोड़ने के लिए कहा। उसका एक भी पुत्र उसे तोड़ ना पाया। फिर उसने उस गट्ठर को खोलकर एक एक लकड़ी उनके हाथ में दे दी। अब उस एक एक लकड़ी को हर पुत्र ने आसानी से तोड़ दिया। पिता ने अपने पुत्रों को समझाया कि यदि वे मिलकर रहेंगे तो कोई उनका बाल भी बांका नहीं कर सकेगा, परंतु यदि एक दूसरे से अलग हो गए तो कोई भी उन्हें नुकसान पहुँचा सकता है। इस कहानी को पढ़कर मुझे एकता का महत्व समझ में आया। जब दो लोग मिलकर किसी काम को करते हैं तो काम बहुत जल्दी और अच्छे से हो जाता है। मिलकर रहने से हमेशा लाभ होता है। अकेला व्यक्ति ना तो समय से काम समाप्त कर सकता है और न ही काम में उसका मन लगता है। काम करते हुए उकताहट होने लगती है। हमारा देश भारत शत्रुओं से घिरा है। ऐसे में इस कथन का महत्व और भी अधिक बढ़ जाता है। सभी भारतीय मिलकर शत्रुओं का सामना करने को तैयार रहते हैं। इस संगठन को देखकर शत्रु देश हमारी ओर आंख भी नहीं उठाते। इसी संगठन के बल पर हमने आज़ादी पाई है। अब हमारा अगला विषय है मेरी जिम कॉर्बेट पार्क की यात्रा। मेरे पिता वायुसेना में पायलट हैं। उन्हें देश विदेश में कई जगहों पर आए दिन घूमना पड़ता है। मुझे भी उनके साथ कई जगहों पर जाने का अवसर मिला। उनके साथ मैं जितने भी स्थानों पर गया हूँ, उनमें से एक सबसे अच्छा मुझे जिम कॉर्बेट पार्क लगा। मेरी वार्षिक परीक्षाएँ समाप्त हो गई हैं। परिणाम निकलने में कुछ ही दिन बाकी थे। पिताजी ने सब परिवार हमें जिम कॉर्बेट पार्क ले जाने की योजना बनाई। यह योजना ही मेरे लिए बहुत उत्साहवर्धक थी। हमें अगले दिन ही निकलना था। मैं अपनी तैयारियों में जुट गया। मैंने अपने साथ दूरबीन, आईपॉड और कैमरा रख लिया। अगले दिन सुबह पाँच बजे हम अपनी कार से जिम कॉर्बेट पार्क के लिए रवाना हुए। रास्ते में गजरौला नामक जगह पर नाश्ते के लिए रुके। नाश्ता करके हम फिर से आगे चल पड़े और दोपहर तक वहाँ पहुँच गए। उस दिन हमने आराम किया क्योंकि अगले दिन सुबह पाँच बजे हमें सफारी के लिए रवाना होना था। तय कार्यक्रम तय कार्यक्रम के अनुसार हमने ठीक पाँच बजे बिजरानी प्रवेश किया। द्वार से जिम कॉर्बेट पार्क में प्रवेश किया। अंदर पहुँचते ही मेरी आँखें खुली रह गई। चारों ओर हरा भरा जंगल, पहाड़ी रास्ता, पशु पक्षियों की मनमोहक आवाज़ें सुन हम रोमांचित हो गए। हम सब हर कोने और हर झाड़ी के भीतर झाँक झाँक कर भाग बाघ की एक झलक पाने को बेचैन थे। अचानक मेरी छोटी बहन की चीख निकल गई और उसने 50 मीटर आगे सड़क के बीचों बीच बैठे बाघ की ओर इशारा किया।
हम सब उस विशाल खूबसूरत बाघ को देखते ही रह गए। एक क्षण के लिए तो समझ में नहीं आया कि क्या करें। फिर कैमरे से मैंने उसकी फ़ोटो उतारी। फिर वह बाघ उठा और धीरे धीरे चलकर झाड़ियों में ओझल हो गया। मैंने उसकी मस्तानी चाल को अपने कैमरे में कैद कर लिया। अब बाघ गायब हो चुका था, पर उसकी जीवंत तस्वीरें अब भी मेरी आँखों के सामने घूम रही थी। ऐसा लगा कि जैसे कि हम सपना देख रहे हैं। आज भी वह दृश्य याद करके मन में एक रोमांच सा उत्पन्न होता है। अगला विषय है हमारा दिल्ली। दिल्ली भारत की राजधानी है। यह यमुना नदी के तट पर बसा हुआ अति सुंदर नगर है। इसका पुराना नाम इंद्रप्रस्थ था, जो पांडवों ने रखा था। सल्तनत काल, मुगल काल और अंग्रेज़ों के शासन काल में भी भारत की राजधानी दिल्ली ही थी। इस प्रकार यह एक ऐतिहासिक नगर है। यहाँ अनेक ऐतिहासिक इमारतें हैं, जिनमें लाल किला, जामा मस्जिद, कुतुब मीनार, जंतर मंतर, हुमायूं का मकबरा आदि प्रसिद्ध हैं। धार्मिक स्थलों की भी दिल्ली में कमी नहीं है। यहाँ का बिरला मंदिर, छतरपुर मंदिर, लोटस टेंपल, बंगला साहिब, गुरुद्वारा, शीशगंज गुरुद्वारा आदि विशेष प्रसिद्ध है। दिल्ली में स्थित संसद भवन, राष्ट्रपति भवन, इंडिया गेट आदि अंग्रेज़ों द्वारा बनाई हुई सुंदर इमारतें हैं। यहाँ अनेक सरकारी व निजी बहुमंजिला इमारतें हैं। यहाँ से देश विदेश जाने के लिए हवाई यात्रा की सुविधा उपलब्ध है। देश के सभी भागों के लिए रेल व बस यातायात सुविधा भी यहाँ उपलब्ध है। यहाँ अनेक बड़े बड़े अस्पताल, स्कूल व दर्शनीय स्थल हैं। बच्चों के मनोरंजन के लिए चिड़ियाघर, बाल भवन, गुड़ियाघर आदि हैं। यहाँ कनाट प्लेस, सदर बाजार, कश्मीरी बाजार, चांदनी चौक, करोल बाग आदि बड़े बाजार हैं। वर्ष भर पर्यटक दिल्ली भ्रमण के लिए आते हैं और इस सुंदर नगरी की सराहना करते हैं। अगला विषय है हमारा डाकिया। हम अपने मित्रों अथवा संबंधियों को पत्र भेजते हैं, वह भी हमें पत्र भेजते हैं। पत्रों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने का काम डाकघर करता है। डाकघर से जो व्यक्ति पत्रों को हमें देने आता है वह डाकिया होता है। डाकिए का हमारे जीवन में बहुत महत्व है। डाकिया अपनी वेशभूषा के कारण दूर से ही पहचाना जाता है। वह खाकी वर्दी पहनता है। वह अपने कंधे पर एक थैला लटकाए रहता है। उस थैले में पत्र, पार्सल आदि होते हैं। डाकिया निश्चित समय पर डाकघर में जाकर अपने क्षेत्र की चिट्ठियाँ लेकर उन्हें इस प्रकार व्यवस्थित करता है कि उसे बांटने में परेशानी ना हो। डाकिए के आने का सभी को इंतजार रहता है। वह कभी खुशी के समाचार लेकर आता है तो कभी दुख के। विशेष त्योहारों अथवा अवसरों पर हम उसे उपहार भी देते हैं। डाकिया किसी से ईर्ष्या नहीं करता, वह सबके लिए समान भाव से काम करता है। डाकिया सभी को आवाज़ देकर उनके पत्र देता है, वह किसी के पत्र दूसरों को नहीं देता। डाकिया समाज का सच्चा सेवक है। और अगला विषय है हमारा मेरे जीवन का लक्ष्य।
कुछ लोग भारी धन संपत्ति अर्जित करने के सपने पालते हैं तो कुछ अपने चारों ओर भरपूर सुख सुविधाएँ जुटा लेता है। अच्छा सुविधापूर्ण मकान, मोटर गाड़ी, नौकर चाकर, यश, मर्यादा, ऊँचा पद, सुयोग्य और विनम्र संतान, अच्छे सहयोगी मित्र सभी के जीवन के स्वप्न हैं। मेरा स्वप्न भी एक अच्छा शिक्षक बनने का है। समाज का सबसे बड़ा संस्कारात्मक, सबसे बड़ा सुधारक और समाज सेवी शिक्षक ही तो होता है। कुछ लोग समझते हैं कि शिक्षक का सामाजिक आर्थिक जीवन ऊँचा नहीं हो सकता, उसे जीवन भर आर्थिक तंगी के बीच से गुजरना पड़ता है। उसका सामाजिक सम्मान और स्तर भी डॉक्टर या इंजीनियर जैसा नहीं है, क्योंकि सामाजिक मान प्रतिष्ठा का मापदंड तो आर्थिक स्थिति है। पर मैं समझता हूँ कि इन बातों में कोई सच्चाई नहीं है। चंद्रगुप्त के शिक्षक चाणक्य एक अध्यापक ही थे। सिकंदर के गुरु अरस्तु को कौन नहीं जानता। अध्यापक का कार्य बड़ा पवित्र और ज़िम्मेदारी का है। वह मनुष्य को सही अर्थों में मनुष्य बनाता है। मनुष्य को गढ़ना, संवारना बड़ा नाजुक और ज़िम्मेदारी भरा कार्य है। फिर भी मैं तो पहले ही कह चुका हूँ कि मेरे जीवन का लक्ष्य समाज का कल्याण है, लोकहित की राह है, आत्मसंतोष का पथ है। अतएव शिक्षण से अधिक और कोई भी कार्य मुझे ऐसा दिखाई नहीं देता जिसके द्वारा मैं अपने को पवित्र और उज्जवल बनाए रख सकूँ, एक और समाज सेवा के ऊँचे लक्ष्य को प्राप्त कर सकूँ तथा दूसरी ओर इसके निरंतर ज्ञान के ज्योतिर्मय संसार में रह पाऊँ। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों, निबंध लेखन आपको अच्छे से समझ आया होगा। अब आप इसका अभ्यास कार्य स्वयं कीजिए।